वीके नियूज उत्तरपरदेश उत्तराखंड सचका सार्थी बहुत बहुत स्वागत हापका वीके नियूज में और आपके साथ महुतन। वारा नसी के काशिविश्वनात परिसर और ज्यानवापी मस्जिद परिसर में एसाइस सर्वे का मुद्दा अभी शान्त भी नहीं हुआ है कि अब एक और मुद्दा गर्मा आगया है और वो है आगरा की ताज महल में बंद कमरों का और अब इन कमरों की जाज आर्केलोजिकल सर्वे आफ इंडिया से कराने की मांग उठने शुरू हो गए इलावा धाई कोट के लखनव बेंच में एक याचिका दायर की गई है जिसमें मांग की गई है कि ताज महल के बंद 22 कमरों को खुलवाया जाए और A.S.I. से इसकी जाच कराई जाए साथ ही याचिका में दावा किया गया है कि इन कमरों में हिंदू देवी देवताओं की मूर्तिया है आयोध्या बीजेपी मीडिया प्रभारी रजनीश से की तरफ से याचिका दायर की गई है दाईर याचिका में कहा गया है कि ताज महल परिसर का सर्विक्षन जरूरी है जिससे श्यू मंदिर होने और ताज महल होने की वास्त विक्ता का पता लगाया जा सके समेते इन कमरों की जाज करें ताकि स्थिती स्पस्ट हो सके कि वहां हिंदू मूर्थिया या धर्न ग्रंथों से समंधित सबूत है या रही इस याचिका पर मंगलवाट डस्माई को सुनवाई होनी है याचिका करता ने एक तीवी चानल से बात करते वे कहा कि मैंने A.S.I. से पूछा कि ताज महल में जो इन बाइस कमरों को बंद किया गया है इसका कारण क्या है इसके अलाबा Ministry of Culture से भी पूछा इसके पीछे का असली कारण क्या है जिसके जबाब में कहा गया कि इन कमरों को सुरक्षा कारूने के चलते बंद किया गया है पतारे कि कई हिंदुवादी संगटन ताज महल को लंबे समय से शू मंदर होने का दावा कर रहे हैं कई बार इन संगटनों ने ताज महल में सावन के महिने में शुवार्थ्य करने का भी प्रियास किया था बीते दिनों जगत गुरू परम हर्मस आचारे ने भी ताज महल को तेजों महल होने का दावा करते वे अंदर शुप पूजा करने की बात कही थी इस खबर पे आपकी क्या राय हैं हमें कमेंड करके जरूर बताईगा और देश दुर्या की तमान ताजा खबर जानने के लिए आप देखते रहें